हेलो फ्रेंड, नमस्कार। मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। मैं Sneha आज आपको बहुत ही यूनिक किचन टिप्स बताने जा रही हूँ। गर्मियों का सीज़न आ रहा है, जाड़ा ख़त्म होने वाला है, तो हम किन सावधानियों को रखें कि हमारी जो तबीयत है बिल्कुल ख़राब ना हो और गैस वगैरह या कब्जियत की प्रॉब्लम ना हो। चलिए पहले हम गोभी को लेकर एक टिप्स बताते हैं। अगर गर्मी आ रही है तो आपको ध्यान रखना होगा कि आप गोभी की सब्ज़ी खाते हैं तो इसमें कीड़ा ज़रूर होता है गर्मी आने ही, तो आप पहले इन्हें गरम कर लीजिए आँच में। और दूसरी टिप्स है हमारी अदरक को लेकर। अदरक आप सभी को पसंद होती है और ना भी पसंद हो तो भी हमें खाना चाहिए। अदरक, अदरक में भोजन पचाने की क्षमता होती है, गैस और कब्जियत से हमारे शरीर को ये दूर रखता है, स्वस्थ रहते हैं हम। इसे खाने पे तो हम इसे चाय में तो इस्तेमाल करते हैं, पर चाय हमें ज़्यादा नहीं पीनी चाहिए। तो इसलिए हम क्या करेंगे, पहले अदरक को अच्छे से छील के धो के इसके जूलियंस कट कर लेंगे। अगर आपके पास हल्दी के टुकड़े हों तो बेस्ट है, क्योंकि इस समय अभी हल्दी कच्ची मार्केट में आ रही है और अच्छे नींबू भी आ रहे हैं। डेढ़ नींबुओं को लीजिए, जितनी अदरक हो उसी के हिसाब से आपको नींबू और ये कच्ची वाली हल्दी लेनी है। अगर हल्दी आपके पास ना हो तो आप इन्हें अवॉइड कर सकते हैं। नींबू का रस डालते समय ध्यान रखिए कि बीज बिल्कुल ना जाए, अगर बीज जाए तो आप उसे निकाल दीजिए। इसमें एक चम्मच हम अजवाइन मिलाएँगे, क्योंकि अगर हमें गैस की प्रॉब्लम है या कब्जियत रहती है, खाना नहीं पचता है, तो अच्छे से हमारा खाना पचने लगेगा। इस कुछ लोग चटपटा अचार खाना पसंद करते हैं, तो इस अचार को चटपटा बनाने के लिए हम इसमें चाहें तो मिर्च डाल सकते हैं, पर मैंने एक अचार बनाया था नींबू अदरक का, उसमें बहुत मिर्च डाल दी और मेरे बगीचे की मिर्च थी, बहुत तीखी थी, जिसके कारण उसे खाना अब मुश्किल हो रहा है। तो मैंने सोचा कि आपको ज़रूर बता दें, जो कमियां हैं उन्हें हमें आपको ज़रूर क्लियर कर देना चाहिए। अगर मिर्च ज़्यादा तीखी है और बहुत ज़्यादा मात्रा में अपना डालें, दो से तीन मिर्चें इसमें डालें और अदरक डाल, मिर्च उसका रेशियो ध्यान रखिए। अगर आप तीखा खाना चाहते हैं तब मिर्च बढ़ा सकते हैं। और देखिए ये मैंने पुराना अचार बना रखा है, इसमें मैंने नींबू भी के रस निकाल लिए थे और वही नींबू काट के इसमें डाल दिया ताकि कम खट्टा हो। और मिर्च ज़्यादा है इसलिए बहुत तीखी है। कभी-कभी मैं एक आधा अचार इससे खाती हूँ। मेरे हस्बैंड को ये अचार बिल्कुल नहीं पसंद आता क्योंकि बहुत ज़्यादा तीखा हो जाता है, इसलिए उनके लिए मैंने ये बिना तीखा वाला अचार बनाया है।
और अगर अचार में आपको चटपटापन चाहिए ज़्यादा तो आप इसमें मसाले और तेल भी डाल सकते हैं, पर मसाला ध्यान रहे कि घर का बना होना चाहिए। एवरेस्ट मसाला या आप कोई भी मीट मसाला वगैरह डालेंगे तो, या गोल्डी के मसाले तो, तो इनके अंदर अक्सर अरारोट मिक्स रहता है, तो ध्यान रहे कि उसमें आप बिल्कुल मत डालिए, घर के बने मसाले ही डालिए। अगली टिप्स है हमारी दूध को लेकर। दूध हम अक्सर उबालते हैं तो ऐसा लगता है कि दूध जैसे हम हटें तैसे वो उफान खा के दूध हमारा गिर जाता है। तो हमें ध्यान रखना चाहिए कि दूध उबालते समय या तो रहें या काम कर रहे हों तो एक सावधानी रखें कि हम इसके अंदर ग्लास या कटोरी या कोई बर्तन डाल दें। देखिए दूध उबल रहा है तो ये पूरी तरह से उफान दे दे रहा है दूध को और दूध बिल्कुल गिरेगा नहीं। जब दूध पूरी तरह उबल जाए तब आप अपने बर्तन को निकाल लीजिए और दूध को ठंडा होने दीजिए। उम्मीद है आपको हमारी ये टिप्स ज़रूर पसंद आएगी। अगली टिप्स है, हम खिचड़ी बनाने जा रहे हैं तो कैसे देखिए ब्रोकली हम काटेंगे और बाकी सब्जियां हमारे पास फूल गोभी है उसे भी हम काट लेंगे। ब्रोकली में अक्सर कीड़ा नहीं होता है और हम इसे चेक करके फिर भी काटेंगे। ब्रोकली काट लीजिए, आपके पास जो सब्ज़ी हो वो काट लीजिए। और एक कप हम इसके अंदर दाल और अरहर की चा चावल सॉरी अरहर की दाल और चावल मिक्स है, फूल गोभी डालें। थोड़ी सी दाल कम लग रही थी तो मूंग डालेंगे, साबुत और साबुत मसूर डालना है, जिससे हमारी जो खिचड़ी है काफ़ी हेल्दी हो जाएगी। थोड़ा सा हमने और इसमें चावल और दाल मिक्स वाला डाल दिया। उसके बाद धो लेंगे। धोने के बाद फिर हम इसे आधे घंटे तक छोड़ दे रहे हैं और आधे घंटे बाद हम देखेंगे कि हमारी दाल चावल सब फूल जाएगी, तब हम इसकी खिचड़ी बनाएंगे। पर ध्यान रहे कि इसका पानी हम बिल्कुल नहीं फेंकेंगे। पानी का इस्तेमाल हम अपने पौधे में करेंगे, जिससे हमारा पौधा काफ़ी हेल्दी होगा। इस तरह से पौधे में अगर इस तरह का पानी हम डालते हैं तो बहुत ही ज़्यादा पौधा फूल देता है और काफ़ी हेल्दी होता है। देख रहे हैं ना इनमें कितना फूल है। हम डेली अपनी सब्जियां धुलते हैं या चावल, तो पानी की भी बचत होती है और साथ ही साथ हमारे पौधे को मिनरल्स भी मिलता है। अब अगली टिप्स है, हम खिचड़ी तो हम बनाएंगे पर हम कढ़ाई में भूनेंगे। सब्ज़ी बना लिया है तो कढ़ाई हमारी जो है वो गंदी है, पर मैं फिर भी इस कढ़ाई को धुलूंगी नहीं। देखिए कैसे हम अपनी भुजिया सब्जी निकाल लेते हैं। फिर एक चम्मच घी डालते हैं, गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और इसके अंदर हम पंचफोरन डालेंगे। आपके पास पंचफोरन ना हो तो आप इसमें जीरा भी डाल सकते हैं। फिर मिर्च के टुकड़े डालेंगे, थोड़ी सी हल्दी डाल रहे हैं जो मैंने फ्रेश पीसा है घर की। और उसके बाद अपनी सब्जियों को इस चावल और दाल में से निकाल कर डाल देंगे, क्योंकि एक से दो मिनट सब्जी को भूनेंगे तो हमारी जो खिचड़ी है काफ़ी अच्छी बनकर तैयार होगी। इसमें टमाटर डाल देंगे और शिमला मिर्च भी हम डाल देंगे और इसे अच्छे से चला लेंगे ताकि हमारी सब्ज़ी भुन जाए और हमारी खिचड़ी अच्छी बन सके। उसके बाद दाल चावल जो भिगोया हुआ था उसे डालकर भी दो से तीन मिनट हम भून लेंगे और भूनने के बाद फिर हम इस कढ़ाई में से अपनी सब्जी को निकालेंगे और प्रेशर कुकर में डालेंगे। पहले हम इस सब्ज़ी को अच्छी तरह से भून लें। भूनने के बाद देखिए सब्ज़ी तैयार हो गई है। तो अब हम इसके अंदर पानी डालेंगे। पानी कढ़ाई धुलते हुए हम पानी डालेंगे। एक कप था तो चार से पाँच कप पानी डाल दीजिए आप और अपने प्रेशर कुकर को ढककर सीटी लगा दीजिए। अगर आपको हमारी ये यूनिक सी टिप्स पसंद आती है खिचड़ी बनाने की, और इस खिचड़ी के साथ आप वो अचार सर्व कीजिए और घुइयां की सब्जी, थोड़ा सा अपने इसमें गरम मसाला डाल दीजिए ताकि आपकी जो खिचड़ी है ज़्यादा टेस्टी बन सके। अगर आपको हमारी ये टिप्स पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.